नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel knowledge पंडित पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम gk के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कवर करेंगे जो कि रिपीट पर एग्जाम में पूछे गए हैं और साथ ही हाल ही में हुई प्रतियोगी परीक्षाओं में भी पूछे गए हैं। तो आपको करंट अफेयर्स के भी क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट ज़रूर करें। अच्छा लगे वीडियो तो लाइक करना ना भूलें। सबसे पहला प्रश्न स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, हाल ही में चीन में कोरोना वायरस की एक मिठाई में उपस्थिति देखी गई, यानी कि हाल ही में चीन में कोरोना वायरस का किस मिठाई में पता चला है? तो चीन में कोरोना वायरस का आइसक्रीम में पता चला है। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। तो हाल ही में चीन में आइसक्रीम में कोरोना वायरस की पुष्टि की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। डॉक्टर जेम्स नेस्मिथ इनमें से कौन है? डॉक्टर जेम्स नेस्मिथ इनमें से कौन है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा डॉक्टर जेम्स नेस्मिथ जो हैं बास्केटबॉल के आविष्कारक हैं। राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सेना दिवस कब मनाया जाता है? तो भारत में सेना दिवस जो है यह 15 जनवरी को मनाया जाता है हर साल। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रव्यापी कोविड नाइन्टीन टीकाकरण प्रक्रिया कब शुरू हुई थी? राष्ट्रव्यापी कोविड नाइन्टीन टीकाकरण प्रक्रिया कब शुरू हुई थी? तो राष्ट्रव्यापी कोविड नाइन्टीन टीकाकरण प्रक्रिया जो है 16 जनवरी 2021 को शुरू हुई थी। निम्नलिखित में से किस देश का पासपोर्ट दुनिया का सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो दुनिया का सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट जापान का पासपोर्ट है। राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गणतंत्र दिवस परेड 2021 में किस देश के सशस्त्र बल भाग लिए थे? तो 2021 की गणतंत्र दिवस की सशस्त्र बल जिस परेड गणतंत्र दिवस की परेड में जिस देश के सशस्त्र बल ने भाग लिया था उस देश का नाम है बांग्लादेश। राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत में जीएसआई के द्वारा कहां पर वेनेडियम पाया गया है? तो जीएसआई के द्वारा वेनेडियम की खोज जो है हाल ही में भारत में हुई है अरुणाचल प्रदेश में। राइट आंसर हो जाएगा जीएसआई के द्वारा ये वेनेडियम की खोज भारत के अरुणाचल में हुई है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, geological survey of India. Next प्रश्न है, हाल ही में भारत में किस स्थान पर जंगल में आग लगने की सूचना मिली थी? तो इनमें से भारत के किस जंगल में आग लगने की सूचना मिली थी? तो दुजको घाटी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। भारत में दुजको घाटी में जंगलों में आग लगने की सूचना मिली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत निम्नलिखित में से किसके साथ नौसेना अभ्यास नहीं करता है? इनमें से किस देश के साथ में भारत नौसेना अभ्यास नहीं करता है? तो राइट आंसर हो जाएगा भारत जो है ऑप्शन नंबर स्वीडन के साथ में नौसेना अभ्यास नहीं करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिकी इतिहास में किस अमेरिकी राष्ट्रपति पर दो बार महाभियोग लगाया गया है?
तो अमेरिकी इतिहास में अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप पर दो बार महाभियोग लगाया गया है। राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में किस देश ने चीन के झिंजियांग क्षेत्र से कपास और टमाटर उत्पाद आयात पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो देश का नाम है जिसने चीन के झिंजियांग प्रांत से टमाटर और कपास के उत्पाद आयात पर प्रतिबंध लगाया है, यूएसए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में स्वायत्त राज्य का निर्माण सूचीबद्ध है? तो सर संविधान का जो अनुच्छेद है ऑप्शन नंबर 244 ए, उसमें स्वायत्त राज्य के निर्माण को सूचीबद्ध किया गया है। अगला क्वेश्चन है, एबोला के लिए वैक्सीन बनाने के लिए कौन सा देश जिम्मेदार है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो एबोला के लिए वैक्सीन बनाने के लिए स्विट्जरलैंड देश जिम्मेदार है। राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी पुस्तक शोभा डे के द्वारा लिखी गई है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो शोभा डे के द्वारा स्पीड पोस्ट नामक पुस्तक लिखी गई है, सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन है, भारत की निम्न नदियों में से कौन सी नदी डेल्टा नहीं बनाती है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो भारत की इन नदियों में ताप्ती नदी डेल्टा नहीं बनाती है। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत के किस राज्य की विधानसभा में अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं? तो भारत के किसी भी राज्य की विधानसभा में अधिकतम 500 सदस्य हो सकते हैं। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा नेता कांग्रेस के गरम दल से संबंधित था? इनमें से कौन सा नेता कांग्रेस के गरम दल से संबंधित था? तो राइट आंसर हो जाएगा अरविंद घोष नेता जो थे कांग्रेस के गरम दल से संबंधित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी एस्चुरी नहीं बनाती है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इनमें से एस्चुरी महानदी नहीं बनाती है। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, बंगाल का विभाजन कब हुआ था? सही उत्तर क्या हो जाएगा? चलिए देख लेते हैं। तो बंगाल का विभाजन 15 अक्टूबर 1905 को हुआ था। राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्य में द्विसदनात्मक विधायिका नहीं है? सही उत्तर क्या है इस प्रश्न के लिए? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए द्विसदनात्मक विधायिका मध्य प्रदेश में नहीं है। सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, कौन सी नदी भेड़ाघाट के समीप कपिल धारा जलप्रपात का निर्माण करती है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो भेड़ाघाट के समीप कपिल धारा जलप्रपात का निर्माण नर्मदा नदी करती है। सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यदि किसी राज्य विधान परिषद का सभापति अपने पद से त्यागपत्र देना चाहे तो वह अपना त्यागपत्र किसे देगा? सही उत्तर क्या है इस प्रश्न के लिए? तो यदि किसी राज्य विधान परिषद का सभापति अपने पद से त्यागपत्र देना चाहे तो वह अपना त्यागपत्र उपसभापति को देगा। सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, बंगाल 1905 में विभाजित हुआ, जिसके विरोध के फलस्वरूप पुनः कब एकीकृत हुआ? तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा बंगाल 1905 में विभाजित हुआ था, विरोध के फलस्वरूप 1911 में पुनः एकीकृत हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत की लवण नदी के नाम से इनमें से कौन सी नदी जानी जाती है? सही उत्तर क्या हो सकता है? चलिए देखते हैं। तो भारत की लवण नदी के नाम से लूनी नदी को जाना जाता है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। पुस्तक शेम का लेखक इनमें से कौन है? सही उत्तर क्या है? चलिए देखते हैं। तो शेम पुस्तक के लेखक हैं सलमान रुश्दी। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न, निष्क्रिय विरोध के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो निष्क्रिय विरोध के सिद्धांत का प्रतिपादन अरविंद घोष ने किया था। राइट आंसर है अरविंद घोष। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न, इंदौर के समीप जाना पाव पहाड़ी स्रोत किसका है? राइट आंसर क्या है? तो इंदौर के समीप जाना पाव पहाड़ी चंबल नदी का स्रोत है, उद्गम स्रोत है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। विधान परिषद का सदस्य होने के लिए कम से कम कितनी आयु सीमा होनी चाहिए? राइट आंसर क्या है? चलिए देखते हैं। तो विधान परिषद का सदस्य होने के लिए कम से कम आयु सीमा जो है तीस वर्ष होनी चाहिए। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए तीस वर्ष प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, किसने कहा था कि कांग्रेस आंदोलन ना तो लोगों द्वारा प्रेरित था, ना यह उनके द्वारा सोचा या योजनाबद्ध किया गया था? तो यह बात कही थी लाला लाजपत राय ने कि कांग्रेस आंदोलन ना तो लोगों द्वारा प्रेरित था, ना ही यह उनके द्वारा सोचा या योजनाबद्ध किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी नदी उड़ीसा का शोक कहलाती है? सही उत्तर क्या है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा उड़ीसा का शोक कहलाती है महानदी। सही उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए महानदी को उड़ीसा का शोक कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, पुस्तक फ्लाइट इनटू फियर इनमें से किसके द्वारा लिखी गई है? तो यहाँ पर राइट आंसर है पुस्तक flight into fear Kiran Bedi ji के द्वारा लिखी गई है। राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत में राज्य विधान परिषद के सदस्यों का कितना हिस्सा स्थानीय निकायों द्वारा चुना जाता है? सही उत्तर क्या है? तो भारत में राज्य विधान परिषद के एक तिहाई सदस्यों को स्थानीय निकायों के द्वारा चुना जाता है। नेक्स्ट है, अनुशीलन समिति इनमें से किस प्रकार की समिति थी? सही उत्तर क्या है? चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पर राइट आंसर है अनुशीलन समिति एक प्रकार से क्रांतिकारी संगठन के रूप में जानी जाती थी। सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी प्रारंभ में अरुणा नदी के नाम से जानी जाती है? राइट आंसर क्या है? तो प्रारंभ में अरुणा नदी के नाम से कोसी नदी को जाना जाता है। सही उत्तर हो जाएगा कोसी नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तवा किसकी सहायक नदी है? राइट आंसर क्या है?
तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा तवा नर्मदा नदी की सहायक नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसको समाप्त किया जा सकता है पर भंग नहीं कर सकते हैं? राइट आंसर क्या है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा विधान परिषद को समाप्त किया जा सकता है पर भंग नहीं कर सकते हैं, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1907 के कांग्रेस के सूरत अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो 1907 के कांग्रेस के सूरत अधिवेशन की अध्यक्षता डॉक्टर रास बिहारी घोष ने की थी, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी नदी बंगाल का शोक कहलाती है? सही उत्तर क्या है? तो बंगाल का शोक दामोदर नदी को कहते हैं, राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, तो दोस्तों देखिए स्लाइड ओवर हो गई है, क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा जिससे आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और कमेंट करना चाहते हैं तो ज़रूर आप कमेंट करें, क्वेश्चंस कैसे लगे आपको ज़रूर बताएं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद।